नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आज सूर्य अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और सूर्य अपनी सबसे कमजोर स्थिति से निकल करके एक बेहतर स्थिति में जाएंगे। यानी आज सूर्य वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे और सूर्य का ये राशि परिवर्तन स्वयं सूर्य के लिए भी ठीक होगा और बहुत सारे लोगों के लिए भी ये परिवर्तन बेहतर होगा, अच्छा होगा। चाल चक्र में आज क्या खास है इस राशि परिवर्तन के बारे में, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि सूर्य अब क्यों मजबूत होंगे। सूर्य का ये राशि परिवर्तन जो सूर्य वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे, इसका मामला क्या है और अलग-अलग राशियों पर इस राशि परिवर्तन का अगले एक महीने तक कैसा प्रभाव पड़ेगा, इसको समझने की कोशिश करेंगे। अब सबसे पहले ये जानते हैं कि सूर्य के राशि परिवर्तन का ये मामला क्या है, पूरी कहानी क्या है, सूर्य किस राशि से किस राशि में आज जाने वाले हैं। देखिए, सूर्य देव 16 नवंबर को यानी आज के दिन वृश्चिक राशि में प्रवेश कर रहे हैं। आज संध्या काल को सूर्यदेव वृश्चिक राशि में चले जाएंगे। सूर्य अब तक तुला राशि में विद्यमान थे और तुला राशि में सूर्य सबसे ज्यादा कमजोर माने जाते हैं, सबसे ज्यादा वीक होते हैं, क्योंकि सूर्य वहां नीच राशि में रहते हैं। अब सूर्य जो वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे, इस राशि में सूर्य की स्थिति बेहतर मानी जाती है, सूर्य की स्थिति अच्छी मानी जाती है। सूर्य अब अपनी कमजोर स्थिति से बाहर आ जाएंगे, सूर्य थोड़ा बेहतर होंगे, ज्यादा मजबूत होंगे। वृश्चिक राशि में बुध और बृहस्पति पहले से विद्यमान हैं। वृश्चिक में बुध भी बैठे हुए हैं और गुरु भी बैठे हुए हैं। इसीलिए सूर्य के वृश्चिक राशि में प्रवेश करने से सूर्य, बृहस्पति और बुध तीनों एक साथ हो जाएंगे। सूर्य बुध और बृहस्पति का मित्र है, यानी सूर्य का संबंध बुध और बृहस्पति के साथ अच्छा माना जाता है। अतः सूर्य की स्थिति में निश्चित रूप से सुधार होगा, सूर्य ज्यादा मजबूत हो जाएंगे और ज्यादा प्रबल हो जाएंगे। पिछले दिनों जितने समय तक सूर्य बहुत कमजोर थे, उतने समय तक सूर्य की वजह से लोगों को दिक्कतें हो रही थी।
अब चूंकि सूर्य प्रबल होंगे, सूर्य चूंकि मजबूत होंगे, इसीलिए सूर्य की वजह से लोगों को दिक्कतें अब नहीं होंगी। और सूर्य के इस राशि परिवर्तन का प्रभाव लगभग एक महीने तक बना रहेगा। इसका प्रभाव लगभग एक महीने तक अलग-अलग राशियों पर अलग-अलग तरीके से दिखाई देगा। कुछ राशियों को इसका फायदा होगा और कुछ राशियों को इसका नुकसान होगा, लेकिन छोटे-छोटे उपाय अगर अगले एक महीने तक किए जाएं तो सूर्य का ये राशि परिवर्तन सब राशियों के लिए बेहतर होगा, अच्छा होगा।